Micro propagation technologies का नेक्स्ट लेक्चर है historical milestones of in vitro culture and micro propagation. तो इसमें सबसे पहले हेबरलैंड की बात करें तो 1902 में इसने एक विचार दिया था कि कायिक कोशिकाओं से जो भ्रूण है उसका विकास संभव है। इसने तीन प्लांट्स पर या तीन पौधों के ऊपर कार्य किया था। इसने लैमियम परपुरियम की परिपक्व पर्ण कोशिकाओं के ऊपर प्रयोग किया था। इसके अलावा ट्रेडेस्केंशिया और पल्मोनेरिया की रो, जो मूल रोम कोशिकाएँ होती हैं उनके ऊपर प्रयोग किया था। तो इसने क्या किया, इन कोशिकाओं को एक से पाँच प्रतिशत सुक्रोज युक्त नॉब का जो विलयन होता है उसके ऊपर इसने संवर्धित करने का प्रयास किया था, परंतु इसको सफलता नहीं मिली थी। जो हेबरलैंड है इसको हम लोग पादप उत्तक संवर्धन का जनक भी कहते हैं। इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन देखो किस तरह से आया हुआ है। काचित यानी कि In vitro जो संवर्धन है, कृत्रिम संवर्धन की तकनीक प्रारंभिक रूप से विकसित की थी। किसने विकसित की थी? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा हेबरलैंड के द्वारा विकसित की गई थी। थर्ड आंसर आ जाएगा। उसके बाद कोगल की बात करेंगे तो 1934 में इसने सबसे पहले ये बताया था कि एफ डब्ल्यू वेंट के द्वारा 1926 में जो वृद्धि पदार्थ खोजा गया था वो वास्तव में इंडोल एसिटिक एसिड था, जो कि एक ऑक्सिन था। तो ऑक्सिन शब्द जो था ये कोगल के द्वारा 1934 में दिया गया था। क्वेश्चन देखो, ऑक्सिन शब्द का प्रतिपादन किसने किया था? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा कोगल के द्वारा ऑक्सिन शब्द दिया गया था। उसके बाद मिलर एंड स्कूग की बात करें तो 1955 के अंदर इन्होंने मुख्य खोज की थी। मिलर ने काइनेटिन नाम के एक साइटोकाइनिन हार्मोन की खोज की थी। मिलर एंड स्कूग ने तंबाकू के उत्तक संवर्धनों का उपयोग करके ये बताया था कि उत्तक संवर्धन में जो अंग निर्माण होता है पौधों में, उसको हार्मोन्स के द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है। तो ये जो अवधारणा है उसका प्रदर्शन मिलर एंड स्कूग के द्वारा 1955 में किया गया था। क्वेश्चन देख सकते हो, साइटोकाइनिन व ऑक्सिन का अनुपात प्ररोजनन को नियंत्रित करता है, यह परिकल्पना किसने दी थी? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा स्कूग और मिलर के द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में। उसके बाद गुहा एंड माहेश्वरी की बात करें तो उन्नीस में इसने सबसे पहले अगुणित पौधों को विकसित किया था। तो इसने दतूरा इनोक्सिया, जिसको दतूरा भी कहते हैं सामान्य भाषा के अंदर, इस पौधे के परागकण और परागकोश जो है इनका संवर्धन करवाया, जिससे अगुणित भ्रूण इन्हें प्राप्त हुए और इस अगुणित भ्रूण को फिर से इन्होंने संवर्धित किया और उससे अगुणित पौधे जो थे वो सफलतापूर्वक इन्होंने प्राप्त कर लिए थे। तो अगुणित पौधों को प्राप्त करने का जो श्रेय है वो किसको जाता है? गुहा एंड माहेश्वरी को जाता है उन्नीस सौ चौंसठ के अंदर। क्वेश्चन देखो किस तरह से आया हुआ है। परागकोश संवर्धन का विचार किसके द्वारा दिया गया था? तो गुहा एंड माहेश्वरी के द्वारा दिया गया था। उसके बाद देखो पुंकेसर संवर्धन की खोज भारत में वर्ष किसमें हुई थी? तो उन्नीस सौ चौंसठ यहाँ पे आंसर आ जाएगा। उसके बाद किसने दतूरा में परागकोश संवर्धन द्वारा अगुणित प्राप्त किया था? तो गुहा एंड माहेश्वरी के द्वारा ये किया गया था। यहाँ पे आंसर आ जाएगा गुहा एंड माहेश्वरी। तो गुहा एवं माहेश्वरी के ऊपर दो नंबर की का क्वेश्चन जो है वो पूछा हुआ है, तो ये आपको लिखना है इसके बारे में।
उसके बाद देखो गुहा और माहेश्वरी जाने जाते हैं तो आंसर आ जाएगा पराकोश संवर्धन हेतु जाने जाते हैं तो फ़र्स्ट आंसर इसमें आ जाएगा। उसके बाद टिश्यू कल्चर के ऐतिहासिक तथ्य जो हैं तो जितने भी वैज्ञानिकों के बारे में मैंने आपको बताया है तो ये आपको डिस्क्राइब करने हैं। उसके बाद काई क्लोनिया विविधताएँ या सोमाक्लोनल वेरिएशंस की हम लोग बात करें तो ये पौधों में देखी जाने वाली ऐसी विविधताएँ होती हैं जो पादप उत्तक संवर्धन के द्वारा विकसित होती हैं। तो पादप उत्तक संवर्धन से जो भी पौधे विकसित होंगे, उनमें ये विविधताएँ देखी जा सकती हैं। इसका जो महत्वपूर्ण स्रोत है इन विविधताओं का, वो होता है गुणसूत्रीय पुनर्व्यवस्था। तो गुणसूत्रीय पुनर्व्यवस्था के कारण ही ये विभिन्नताएँ उत्पन्न होती हैं। ऐसे क्लोन पौधे जो कैलस के थ्रू विकसित होते हैं, इसका मतलब कृतोत्तक से कैलस बनेगा और कैलस से पौधे बनेंगे तो उन पौधों के अंदर ये जो काइक्लोनिया विविधताएँ हैं, वो हमें सामान्य रूप से देखने को मिलती हैं। ये जो काइक्लोनिया विविधताएँ हैं, ये जर्म प्लाज्म संग्रहण को समृद्ध करने में उपयोगी हो सकती हैं। जो जर्म प्लाज्म का संग्रहण किया जाता है, वो अलग अलग जीन प्रारूप के पौधों का संग्रहण उसमें होता है। तो ये जो अलग अलग जीन प्रारूप है, वो काइक्लोनिया विविधताओं के द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं तो इसलिए ये उसको समृद्ध करती है। जो काइक्लोनिया विविधताएँ हैं, वो वास्तव में आनुवंशिक उत्परिवर्तनों के कारण उत्पन्न होती हैं। जीन स्तर पर उत्परिवर्तन होते हैं, जिनकी वजह से ये विविधताएँ उत्पन्न होती हैं। इनका जो उपयोग है, वो पादप प्रजनकों के द्वारा बहुत अधिक किया जाता है, ताकि वो नई फसली किस्मों को विकसित कर सके। जो काइक्लोनिया विविधता शब्द है या सोमाक्लोनल वेरिएशन टर्म है, ये लार्किन वेस्को क्राफ्ट के द्वारा दी गई थी तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब इस पे क्वेश्चन किस तरह से आए हुए हैं? आनुवंशिकी द्रव संग्रह में बढ़ोतरी के लिए कौन सी विभिन्नताएँ लाभकारी हो सकती हैं? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा काइक्लोनिया विभिन्नताएँ जो हैं वो यहाँ पे लाभदायक होती हैं। उसके बाद देखो सोमाक्लोनल विभिन्नताएँ मुख्यतः कौन से म्यूटेशन के द्वारा होती हैं? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा आनुवंशिक उत्परिवर्तन या म्यूटेशन के द्वारा होती हैं। तो आनुवंशिक आंसर आ जाएगा यहाँ पे। उसके बाद देखो सोमाक्लोन्स पादप प्रजनकों के लिए उपयोगी होते हैं, बिल्कुल सही बात है। पादप प्रजनकों के द्वारा सोमाक्लोन्स का उपयोग किया जाता है नई फसली किस्मों को विकसित करने के लिए, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा ट्रू। उसके बाद देखो क्वेश्चन, उत्तक जनित विभिन्नताओं की संकल्पना जो है वो किसके द्वारा उन्नीस सौ इक्यासी में दी गई थी? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा लार्किन और स्कोवक्राफ्ट। उसके बाद देखो काइक्लोनिया विभिन्नता शब्द किसके द्वारा दिया गया था? तो लार्किन स्कोवक्राफ्ट ने दिया था, तो पहला आंसर इसमें आ जाएगा। उसके बाद देखो पौधों में सोमाक्लोनल विभिन्नता उत्पन्न होती है, तो कैसे उत्पन्न होती है? टिश्यू कल्चर के द्वारा। तो इसमें टिश्यू कल्चर द्वारा उत्पन्न पौधों से सोमाक्लोनल वेरिएशंस या सोमाक्लोनल विभिन्नताएँ उत्पन्न होती हैं, तो फोर्थ आंसर आ जाएगा। उसके बाद भ्रूण संवर्धन या एम्ब्रियो कल्चर की अगर अपने बात करें तो 1904 में हैनिंग ने सबसे पहले दूरस्थ संकरण करवाया था कोकलेरिया और रेफिनस के बीच में, और इस क्रॉस से उसे एक भ्रूण प्राप्त हुआ। उस भ्रूण को इसने पृथक किया और कृत्रिम माध्यम के ऊपर संवर्धित करके सफलतापूर्वक एक संकर पौधा जो था इसने प्राप्त कर लिया था। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि भ्रूण संवर्धन की जो शुरुआत है वो 1904 में हैनिंग के द्वारा की गई थी। अब इसको परिभाषित किस प्रकार से कर सकते हैं? तो इसमें हम क्या करते हैं, एक अपरिपक्व या परिपक्व भ्रूण को पृथक कर लेते हैं और फिर उसे कृत्रिम माध्यम के ऊपर संवर्धित किया जाता है ताकि उससे एक स्वस्थ पौधा जो है वो प्राप्त किया जा सके। तो इसे हम कहते हैं भ्रूण संवर्धन या एम्ब्रियो कल्चर। अब इस भ्रूण संवर्धन का उपयोग हम लोग करते हैं दूरस्थ संकरों को बचाने के लिए। जब दूरस्थ संकरण करवाया जाता है तो उससे जो संकर भ्रूण विकसित होता है वो नष्ट हो सकता है। तो उसको नष्ट होने से बचाने के लिए ही हम लोग क्या करते हैं, भ्रूण संवर्धन करवाते हैं। तो इसलिए इसे भ्रूण बचाव भी कहा जाता है। अगर हम बीजों की अंकुरण क्षमता को जांचना चाहते हैं तो उसके लिए भी भ्रूण संवर्धन किया जा सकता है। अंकुरण क्षमता का मतलब बीज जो है वो अंकुरित होकर पौधे में विकसित होगा या नहीं, अगर हम ये जांचना चाहते हैं तो उसके लिए भ्रूण संवर्धन कराया जा सकता है। क्वेश्चन देखो, दूरस्थ संकरों को बचाने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? तो दूरस्थ संकरों को अगर अपने बचाना चाहते हैं तो उसके लिए भ्रूण संवर्धन का उपयोग किया जाता है। तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा। उसके बाद भ्रूण रक्षा यानी कि भ्रूण बचाव जो है इसके ऊपर दो नंबर की परिभाषा पूछी हुई है तो ये आपको लिखनी है। उसके बाद देखो, बीजों की अंकुरण क्षमता को जांचने के लिए भ्रूण संवर्धन एक अच्छी तकनीक है, बिल्कुल सही बात है, तो इसमें आंसर आ जाएगा ट्रू। उसके बाद देखो, अंतराजातीय संकर बीज में भ्रूण की वृद्धि रोध रोकने की संभावना पर उसे कौन सी तकनीक से बचाया जा सकता है, तो इसमें आंसर आ जाएगा भ्रूण संवर्धन तकनीक के द्वारा बचाया जा सकता है। तो भ्रूण कल्चर या भ्रूण संवर्धन पे दो नंबर की परिभाषा पूछी हुई है, तो ये आपको लिखनी है। उसके बाद देखो, उत्तक संवर्धन में भ्रूणों को कर्तोत्तक के रूप में उपयोग किया जा सकता है, बिल्कुल सही बात है। उत्तक संवर्धन में जो भ्रूण है वो एक तरह का कर्तोत्तक ही होता है, उसको हम लोग यूज करते हैं कृत्रिम माध्यम के ऊपर, तो आंसर आ जाएगा ट्रू। उसके बाद देखो, मेरिस्टेम संवर्धन द्वारा अंतरा स्पेसिफिक जो संकर भ्रूणों को बचाया जा सकता है, बिल्कुल गलत बात है। अंतरा स्पेसिफिक जो भ्रूण है वो दूरस्थ संकरण है एक तरह का, और दूरस्थ संकरण को संकरण में भ्रूणों को बचाने के लिए हम लोग भ्रूण संवर्धन करते हैं, ना कि मेरिस्टेम संवर्धन। तो आंसर आ जाएगा फॉल्स। उसके बाद देखो, भ्रूण संवर्धन का विचार किसके द्वारा दिया गया था, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा भ्रूण संवर्धन का जो विचार है वो हेनिंग के द्वारा 1904 ईस्वी में दिया गया था। उसके बाद देखो, अपरिपक्व भ्रूणों के परखनली संवर्धन को कहते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं एम्ब्रियो कल्चर या भ्रूण संवर्धन, तो फोर्थ आंसर इसमें आ जाएगा। उसके बाद एम्ब्रियो कल्चर मुख्य उपयोग है, एम्ब्रियो कल्चर का जो मुख्य उपयोग है वो क्या है, तो जब हम संकरण करवाते हैं या हाइब्रिडाइजेशन करवाते हैं तो उसमें जो रुकावट उत्पन्न होती है उसको कम करने के लिए हम लोग भ्रूण संवर्धन करवाते हैं। हाइब्रिडाइजेशन रुकावट की वजह से ही जब दूरस्थ संकरण के अंदर जो भ्रूण होता है वो पौधे में विकसित नहीं हो पाता, वो नष्ट हो जाता है। तो उसको नष्ट होने से हमें बचाना है, तो इसका मतलब हाइब्रिडाइजेशन के अंदर जो रुकावट है उसको कम करना है, तो आंसर आ जाएगा थर्ड। उसके बाद प्रोटोप्लास्ट की बात करते हैं, तो प्रोटोप्लास्ट क्या होता है, ये ऐसी जीवित पादप कोशिकाएं होती हैं जिनकी कोशिका भित्ति को हमने हटा दिया है। अगर हम प्रोटोप्लास्ट का पृथक्करण करना चाहते हैं तो पौधे के कौन से भाग का उपयोग सबसे ज़्यादा किया जाता है, तो पौधे की पर्ण का जो उपयोग है वो सबसे ज़्यादा करते हैं। प्रोटोप्लास्ट का अगर हम पृथक्करण करना चाहते हैं तो उसके लिए जो पत्ती होती है या पर्ण होती है उसके टुकड़ों को हम लोग उपचारित करवाते हैं तीन प्रतिशत पेक्टिनेज से और जीरो पॉइंट फोर प्रतिशत सेलुलेज एंजाइम से, और माध्यम की पीएच होनी चाहिए आठ।
जब हम पेक्टिनेज से उपचारित करवाते हैं तो जो मिडल लैमेला होता है वो कैल्शियम पेक्टेट का बना होता है, तो पेक्टिन, उस पेक्टेट का पाचन जो है वो पेक्टिनेज एंजाइम के द्वारा कर लिया जाता है। इसके अलावा सेलुलेज एंजाइम क्या करता है, कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, तो उस सेलुलोज का पाचन जो है वो सेलुलेज एंजाइम के द्वारा कर लिया जाता है, जिससे कोशिका भित्ति जो है वो कोशिका से हट जाती है और इस प्रकार हमें प्रोटोप्लास्ट जो है वो प्राप्त हो जाता है। प्रोटोप्लास्ट शब्द जो था वो 1880 में दिया गया था हैनस्टीन के द्वारा, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अगर हम प्रोटोप्लास्ट का संवर्धन करना चाहते हैं, मान लीजिए प्रोटोप्लास्ट का हमने पृथक्करण तो कर लिया लेकिन उनकी संख्या बहुत कम है, हम संख्या को बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए प्रोटोप्लास्ट का संवर्धन करना पड़ेगा। तो प्रोटोप्लास्ट संवर्धन के लिए जो संवर्धन माध्यम है उसमें ऑस्मेटिकम जो है वो उच्च सांद्रता में होना चाहिए। ऑस्मेटिकम क्या होता है? ऐसा कारक होता है, ऐसा पदार्थ होता है जो माध्यम की परासरणीय सांद्रता को बढ़ा देता है। ठीक है, इसके लिए ज़्यादातर हम लोग शर्करा का यूज़ करते हैं, जिसमें सुक्रोज है, माल्टोज वगैरह शर्करा का उपयोग कर सकते हैं। तो ऑस्मेटिकम का उपयोग क्यों किया जाता है? सामान्यतः क्या होता है, प्रोटोप्लास्ट से हमने कोशिका भित्ति को हटा दिया है। अब कोशिका भित्ति हट गई है तो अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में जल इस प्रोटोप्लास्ट के अंदर प्रवेश कर जाए तो ये प्रोटोप्लास्ट फट सकता है। तो उसको फटने से रोकने के लिए ये ज़रूरी है कि प्रोटोप्लास्ट के अंदर का जो कोशिका द्रव्य है और माध्यम के अंदर जो जल की मात्रा है वो एक समान रहे, ठीक है, ताकि जो प्रोटोप्लास्ट है वो फटे नहीं और हमारा जो प्रयोग है वो विफल ना हो। तो इसलिए जो ऑस्मेटिकम है वो उच्च सांद्रता में हमें संवर्धन माध्यम में डालना पड़ता है। अब अगर हम प्रोटोप्लास्ट से केंद्रक को भी हटा दें तो इस प्रकार से जो बची हुई संरचना है उसको हम लोग साइटोप्लास्ट नाम देते हैं। क्वेश्चन देखो किस तरह से आया हुआ है, जीव द्रव्य पृथक्करण के लिए मुख्यतः कौन से कर्तोत्तक का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए जो पत्ती है उसका उपयोग सबसे ज्यादा करते हैं, तो आंसर आ जाएगा थर्ड पत्ती। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो किसने प्रोटोप्लास्ट शब्द का प्रतिपादन किया था? तो हैनस्टीन के द्वारा 1880 में ये शब्द दिया गया था, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा हैनस्टीन। उसके बाद क्वेश्चन देखो, जीव द्रव्य संवर्धन के लिए संवर्धन माध्यम में उच्च होना चाहिए, तो उच्च ऑस्मेटिकम होना चाहिए, यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑस्मेटिकम। उसके बाद देखो क्वेश्चन, केंद्रक रहित प्रोटोप्लास्ट को कहते हैं, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा साइटोप्लास्ट कहते हैं, तो साइटोप्लास्ट आंसर आ जाएगा। प्रोटोप्लास्ट पे दो नंबर की डेफिनेशन पूछी हुई है, तो ये आपको लिखनी है। उसके बाद देखो, कोशिका भित्ति रहित कोशिका कहलाती है, तो कोशिका भित्ति रहित कोशिका जो है वो प्रोटोप्लास्ट कहलाती है, तो आंसर इसमें आ जाएगा फर्स्ट। उसके बाद देखो, कोशिका भित्ति व केंद्रक रहित कोशिका कहलाती है, तो ऐसी कोशिका को हम लोग बोलते हैं साइटोप्लास्ट, तो आंसर आ जाएगा फर्स्ट। उसके बाद देखो, प्रोटोप्लास्ट विलयन के लिए उत्तकों को इस वातावरण में रखना होता है, तो इसके लिए हम लोग यूज करते हैं पेक्टिनेज तीन प्रतिशत, सेलुलेज जीरो पॉइंट फोर प्रतिशत और आठ पी एच जो है वो होनी चाहिए, तो थर्ड आंसर इसके अंदर आ जाएगा। उसके बाद देखो, मूल तत्व एक पादप कोशिका है, इसके बिना तो प्रोटोप्लास्ट की ये बात कर रहा है तो प्रोटोप्लास्ट में क्या नहीं होता भाई, कोशिका भित्ति नहीं होती है तो थर्ड आंसर इसमें आ जाएगा। उसके बाद फ्यूसोजन की बात करें तो फ्यूसोजन ऐसे कारक होते हैं जो दो भिन्न कोशिकाओं की जो प्लाज्मा झिल्लियाँ होती हैं उनके बीच में संलयन को प्रेरित करते हैं या उसको बढ़ावा देते हैं। इससे होता क्या है, हमें एक कायिक संकर जो है वो प्राप्त हो जाता है। तो फ्यूसोजन में उदाहरण की बात करें तो पीईजी पॉलीएथिलीन ग्लाइकोल जो है इसका सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है फ्यूसोजन के रूप में। इसके अलावा और भी कई हैं जो जिनका उपयोग हम लोग कर सकते हैं। हाई पीएच प्लस कैल्शियम का उपयोग किया जा सकता है, सोडियम नाइट्राइट का उपयोग किया जा सकता है, डीएमएसओ इसकी फुल फॉर्म है डाई मिथाइल सल्फोक्साइड, तो इसका भी यूज़ कर सकते हैं। क्वेश्चन देखो, जैव जैव द्रव्य विलयन के लिए सबसे ज़्यादा काम में लिया जाने वाला फ्यूसोजन है, तो यहाँ पे जैव द्रव्य संलयन आएगा और यहाँ पे सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है पीईजी पॉलीएथिलीन ग्लाइकोल, तो थर्ड आंसर इसमें आ जाएगा। उसके बाद फ्यूसोजन पे दो नंबर की परिभाषा आपसे पूछी है तो ये आपको लिखनी है। पीईजी पे दो नंबर की परिभाषा पूछी है तो ये भी लिखनी है। उसके बाद कौन सा सबसे ज़्यादा उपयोग में लाया जाने वाला फ्यूसोजन है तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा पीईजी पॉलीएथिलीन ग्लाइकोल जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। उसके बाद ट्रू फॉल्स में क्वेश्चन है, देखो जीव द्रव्य संगलन में उच्च पीएच कैल्शियम का उपयोग नहीं किया जाता है, बिल्कुल किया जाता है। हाई पीएच और कैल्शियम का भी उपयोग हम लोग कर सकते हैं प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन के लिए, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा फॉल्स। उसके बाद क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से कौन सा संगलक नहीं है, तो फ्यूसोजन नहीं है, कौन सा फ्यूसोजन इसमें से नहीं है, तो आंसर इसमें पीईजी बिल्कुल है, सोडियम नाइट्राइट भी है, डीएमएसओ भी है, तो डीईएस जो है ये एक फ्यूसोजन नहीं है, तो आंसर इसमें आ जाएगा थर्ड। उसके बाद कायिक संकरण या सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन की अगर अपने बात करें तो ये एक ऐसी तकनीक है जिसमें हम क्या करते हैं, दो भिन्न जातियों के जो प्रोटोप्लास्ट होते हैं उनको आइसोलेट करते हैं और फिर उनके मध्य संलयन करवाते हैं। इससे हमें एक संकर कोशिका प्राप्त होती है। अब इस संकर कोशिका का हम संवर्धन करते हैं कृत्रिम माध्यम के ऊपर, जिससे हमें एक संकर पौधा प्राप्त हो जाता है। इस पूरी की पूरी प्रक्रिया को कायिक संकरण या सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं। इस तकनीक की जो खोज है वो काउ और माइक्लुक के द्वारा 1974 में की गई थी कनाडा के अंदर। क्वेश्चन देखो, कायिक संकरण पे दो नंबर की परिभाषा पूछी हुई है, ये आपको लिखनी है। उसके बाद ट्रू फॉल्स में क्वेश्चन है, कायिक कायिकीय संकरण के लिए प्रोटोप्लास्ट की आवश्यकता नहीं होती है, बिल्कुल गलत बात है, प्रोटोप्लास्ट आवश्यक है तभी कायिक संकरण हो सकता है, तो इसमें आंसर आ जाएगा फॉल्स। उसके बाद देखो, प्रोटोप्लास्ट संलयन विधि का विकास भारत में हुआ था, बिल्कुल गलत बात है, ये कनाडा में हुआ था, तो आंसर आ जाएगा फॉल्स। उसके बाद देखो, संकरण विधि के अतिरिक्त दो प्रजातियों के जीन समूहों को किस विधि से भी मिलाया जा सकता है, तो यहाँ पे प्रोटोप्लास्ट संलयन विधि के द्वारा भी मिलाया जा सकता है, तो प्रोटोप्लास्ट संलयन यहाँ पे आंसर आ जाएगा।